हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है आशीष पांडे और आप पढ़ रहे हैं बेटा the topic master पर टारगेट हंड्रेड Batch को। टारगेट हंड्रेड Batch क्या है बेटा? इस टारगेट हंड्रेड Batch में complete science आपको फ्री में मिलने वाली है और ये जो Batch है बेटा ये हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए है। क्या ये इंग्लिश माध्यम के बच्चों के लिए भी है क्या? हाँ, इंग्लिश माध्यम के बच्चों के लिए भी लॉन्च हो जाएगा। अभी जो हमने लॉन्च किया है वो 10th हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए लॉन्च किया बेटा, और इसमें हम कंप्लीट आपकी Science को कवर करने वाले हैं फ्री में, जिसका कोई चार्ज नहीं है बेटा। फ्री में लाइव प्रैक्टिकल हम करेंगे। फ्री में बेटा बहुत सारी चीजें आपको पीपीटी हो गई, टेस्ट हो गए, प्रैक्टिस सेट हो गए, ये सब कुछ आपको फ्री में मिलेंगे और ये वीडियो आपको रेगुलर फॉर्म में फ्री में मिल जाएंगे। Batch का नाम है बेटा टारगेट हंड्रेड Batch। एक बार इस Batch को ध्यान से चीजों को समझ लीजिएगा। तो इस Batch में बहुत सारी चीजें बेटा हैं जो आपके लिए बेनिफिट देंगी, आपको फ्री में मिलने वाली हैं। इसीलिए आप चैनल से जुड़ जाइए और लगातार वीडियो को देखते रहिए। एक बार शेड्यूल देख लीजिए बेटा, आपकी क्लासेस कुछ ऐसे चलती हैं, नाइन्थ की तीन दिन चलती हैं, 10th की तीन दिन चलती हैं और ट्वेल्थ की तीन दिन चलती हैं। ये अभी का टाइम टेबल है बेटा। कब का टाइम टेबल है? ये अभी का है। आने वाले समय में हो सकता है कि चेंज हो जाए, क्लास का टाइमिंग बढ़ जाए और हो सकता है कि Science की क्लासेस चार या पांच दिन की हो जाए। अभी के हिसाब से तीन दिन क्लासेस चलेंगे बेटा, तीन दिन क्लासेस चलेंगी। exam से पहले आपका पूरा कोर्स कंप्लीट करा दिया जाएगा, बहुत ही डिटेल में चीजों को समझाया जाएगा, आपको नोट्स दी जाएंगी, सब कुछ डिटेल में होगा। और ये पहली बार यूट्यूब में होने जा रहा है कि एक detailed video, topic wise video बनने वाले हैं। एक एक topic के वीडियो आपको मिल जाएंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस मिल जाएगी, सब कुछ आपको फ्री में मिलने वाला है बेटा। बहुत शानदार सी चीजें हैं जो आपको फ्री में मिलेंगी बेटा। आज के topic में हम क्या पढ़ने वाले हैं, ध्यान से देख लें। आज का जो हमारा topic है वो चैप्टर नंबर पहले का है। देखो चैप्टर नंबर पहला बेटा जो स्टार्ट होता है वो chemistry का चैप्टर नंबर पहला है और चैप्टर नंबर पहले का नाम है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। क्या नाम है बेटा? रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। और बेटा ये जो चैप्टर पहला है ना, चैप्टर पहला बेटा chemistry का है। बेटा चैप्टर पहला किसका है? chemistry यानी रसायन विज्ञान का है। जब आप NCERT लेते हैं class 10th की, चैप्टर नंबर पहला ओपन करते हैं तो जो आपको चैप्टर मिलने वाला है वो मिलने वाला है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण का। आज हम कौन से topic पढ़ने वाले हैं? आज हम सबसे पहले देखेंगे कि पदार्थ क्या होता है, इसकी भौतिक और रासायनिक परिवर्तन कैसे होते हैं और इनमें अंतर क्या होता है। सर ये जो topic है, ये topic तो आपने नाइन्थ में पढ़ा दिया था और नाइन्थ में भी आपने इस topic को पढ़ाया है। बेटा जो 10th है ना, वो 10th नाइन्थ से कनेक्टेड ही है। नाइन्थ का जो पहला चैप्टर है बेटा उसी से कनेक्ट होकर बना है दूसरा चैप्टर। अब इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है, वही चीजें मैं आपको सिखा रहा हूं। आज मैं आपको इंट्रोडक्शन दे रहा हूं इस चैप्टर का, आज मैं आपको बेसिक चीजें सिखा रहा हूं। बेटा ये लेक्चर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्लास नाइन्थ में आपने नहीं पढ़ा, यहां पर कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट आप पढ़ने वाले हैं।
ठीक है, चलो फिर ठीक है, अच्छी बात है। अब ये सारी नोट्स जो आपको पीपीटी के फॉर्म में मिलती रहेंगी वो आगे चल के आने वाले समय में भी आपको मिलती रहेंगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले हम चीज़ों को समझने वाले हैं इस चैप्टर में कि हाँ इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे और कहाँ से मैं इस चैप्टर को स्टार्ट करता हूँ, ये इंपॉर्टेंट बात है। मैं थोड़ा सा आपको ये समझाना चाहूंगा बेटा कि अगर मैं क्लास नाइन्थ की बात करता हूं, सर क्लास नाइन्थ की बात मत करिए सर, प्लीज मत करिए बेटा, करनी पड़ेगी। अगर तुम्हें बेसिक अपना बनाना है तो तुम्हें क्लास नाइन्थ की बात करनी पड़ेगी, अपने बेसिक से चीज़ों को उठाना पड़ेगा। एकदम बेसिक लेवल से जब चीज़ों को उठाएंगे तभी चीज़ें कनेक्ट होंगी और तभी चीज़ें समझ में आएंगी। क्लास नाइन्थ में बेटा आपने चैप्टर नंबर पहला पढ़ा, क्लास नाइन्थ में आपने चैप्टर नंबर पहला पढ़ा और उस चैप्टर में आपने मैटर के बारे में पढ़ा, अबाउट मैटर पढ़ा। मैटर का मतलब होता है पदार्थ के बारे में आपने पढ़ाई की। बेटा इसी पदार्थ से कनेक्टेड है ये वाला चैप्टर, लेकिन कैसे कनेक्टेड है मैं आपको कनेक्ट करके दिखाऊंगा कि हाँ ये इस तरह से कनेक्टेड है। आ जाओ देखते हैं कैसे कनेक्टेड है। देखो बेटा, अगर ध्यान से चीजों को तुम समझो तो तुम्हें कुछ चीजें समझ में आएंगी कि जब तुम मैटर की बात कर रहे थे तो सबसे पहले तुम्हें पता होना चाहिए कि मैटर क्या है बेटा। मैटर वो है जो स्थान घेरता हो, जो स्थान घेरता हो, जो स्थान घेरता हो तथा जिसके पास क्या हो बेटा, जिसके पास द्रव्यमान हो, द्रव्यमान हो। बेटा जो स्थान घेरता हो और जिसके पास द्रव्यमान हो बेटा वो क्या है, वो मैटर है। क्या ये क्लास नाइन्थ में तुमने पढ़ लिया था क्या? हाँ सर, इसको हमने पढ़ा था, हमें याद भी है। क्लास नाइन्थ तो अभी अभी तो पास करके हम लोग आ रहे हैं, तो क्लास नाइन्थ सारी चीजें हमें याद है, ये हमने क्लास नाइन्थ में ही पढ़ लिया था। इसको तो बेटा तुमने पढ़ लिया था। जो मैं अब पढ़ाने जा रहा हूं ना वो इंपॉर्टेंट है और वो class 10th का topic है, वो कनेक्ट करता है बेटा class 10th के साथ। कैसे कनेक्ट करता है आ जाओ देखते हैं। अगर बेटा मैं मैटर की बात करता हूं तो मैटर की दो अवस्थाएं होती हैं। अगर मैं इनके अवस्थाओं की परिवर्तन की बात करता हूं तो एक तो भौतिक अवस्था में परिवर्तन, एक रासायनिक अवस्था में परिवर्तन। कैसे, आ जाओ समझते हैं, चीजों को समझते हैं। मैं दो चीजों की यहां पर बात करना चाहूंगा, दोनों को मैं लिखता हूं। एक तो भौतिक अवस्था में परिवर्तन, यहां पर लिखूंगा मैं, एक तो भौतिक अवस्था में परिवर्तन, यानी मैं भौतिक परिवर्तन कहूंगा, भौतिक परिवर्तन की बात करूंगा। और दूसरा जो मैं बात करूंगा बेटा वो रासायनिक परिवर्तन की बात करूंगा, रासायनिक परिवर्तन की बात करूंगा। ध्यान से देखना चीजों को कि कैसे कनेक्ट हो रहा है। रासायनिक परिवर्तन की बात करूंगा, परिवर्तन की बात करूंगा। अगर बेटा मैंने आपसे कहा कि भौतिक परिवर्तन क्या है, तो क्लास नाइन्थ में ये पहला नंबर था और ये दूसरा नंबर था। क्लास नाइन्थ में आपने सीखा क्या? क्लास नाइन्थ में आपने क्या सीखा कि कैसे सॉलिड जो होता है, जो ठोस होता है, उसको कैसे हम चेंज कर देते हैं बेटा लिक्विड में। कैसे हम उसको चेंज कर देते हैं किसमें? लिक्विड में। कैसे इस लिक्विड को हम गैस में चेंज कर देते हैं बेटा, कैसे इस लिक्विड को हम किसमें चेंज कर देते हैं? गैस में चेंज कर देते हैं। फिर कैसे इस गैस से फिर हम लिक्विड में आ जाते हैं, ये सब क्लास नाइन्थ में बेटा पढ़ाया गया है। कैसे इस लिक्विड से फिर से हम किसमें आ जाते हैं? सॉलिड में आ जाते हैं। कैसे इस सॉलिड से हम डायरेक्ट कहां पे आ जाते हैं? गैस में आ जाते हैं, जिसे हम सब्लिमेशन बोलते हैं। मैं एक बार सब चीजें बता देता हूं बेटा। सॉलिड से लिक्विड का बनना गलनांक है, जो लिखना चाहता लिख ले, क्लास नाइन्थ में पढ़ा दिया गया बेटा ये चीज। सॉलिड से लिक्विड का बनना गलनांक है, लिक्विड से गैस का बनना पहला नंबर बेटा गलनांक हो गया, दूसरा नंबर लिक्विड से गैस का बनना क्वथनांक हो गया, तीसरा गैस से फिर से लिक्विड का बनना बेटा संघनन हो गया, और चौथा बेटा हिमांक हो गया, और पांचवा क्या हो गया? सब्लिमेशन ऊर्ध्वपातन बोलते हैं। ये बेटा जो मैंने अभी अभी आपको बताया ये नाइन्थ का पोर्शन है, इसको मुझे नहीं पढ़ाना। अगर ये आपको नहीं आता तो मेरे नाइन्थ वाले लेक्चर जाके देखें बेटा। इसको क्लास नाइन्थ में पढ़ाया जाता है, क्लास नाइन्थ के चैप्टर नंबर पहले में इसको सिखाया जाता है और ये इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपने नहीं पढ़ा तो आपने नाइन्थ भी अच्छे से नहीं पढ़ा, समझ रहे हो मेरी बात को? तो ये तो पूरा जो topic मैंने बताया ये बेटा नाइन्थ का topic था। ये किसका topic था? नाइन्थ का topic था। एक बार थोड़ा सा आप इसको लिख लें अच्छी तरीके से, इसका स्क्रीनशॉट ले ले पहले, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया क्या सब लोगों ने? ले लिया, चलो ठीक है, इसको मैं हटाता हूं और ये सॉलिड वाली बात आपको समझ में आ गई होगी। अब थोड़ा सा आ जाओ, मैं कुछ चीजें बता दूं आपको। ये मैं यहां से कुछ चीजें आपको सिखाऊंगा, देखो आ जाओ, ये देखो। अब मैं अगर किसकी बात करता हूं बेटा, अगर मैं बात करता हूं रासायनिक परिवर्तन की, किसकी? रासायनिक परिवर्तन की। तो रासायनिक परिवर्तन में क्या सीखना है तुमको? हमने भौतिक परिवर्तन में देखा कि कैसे हमारा पानी बर्फ बन जा रहा है, कैसे वो बर्फ फिर से पानी बन जा रहा है, कैसे पानी भाप में बदल जा रही है, ये सारी चीजें बेटा हमने सीख ली। क्या? हाँ, ये सारी चीजें हमने सीख ली भौतिक परिवर्तन में। कहां पे सीख ली बेटा? भौतिक परिवर्तन में। अभी आपको बिल्कुल प्यारी सी नोट्स में आपको देने वाला हूं, यहीं पर स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा उसको, पहले मुझे समझा लेने दीजिए एक बार।
ये हमने भौतिक परिवर्तन वाली कहानी क्लास नाइन्थ में पढ़ी, लेकिन रासायनिक परिवर्तन क्या है बेटा? रासायनिक परिवर्तन में हम इनकी बात नहीं करने वाले हैं। ये क्लास नाइन्थ का टॉपिक था, हमने नाइन्थ में सीख लिया था बेटा। रासायनिक परिवर्तन में हम बात करने वाले हैं कि कैसे अभिक्रियाएं होती हैं बेटा। यहां से एक नई चीज स्टार्ट हो जाती है, अभिक्रिया। अब रासायनिक परिवर्तन पहले क्या है, आ जाओ इस चीज को सीखते हैं। पहले सीखेंगे तभी ना कुछ समझ में आएगा बेटा। जब मैं रासायनिक परिवर्तन की बात करता हूं तो रासायनिक परिवर्तन में कुछ ऐसा होता है, जैसे सपोज दैट मैंने क्या ले लिया, इधर आ जाओ, जैसे सपोज दैट मैंने क्या लिया बेटा, मैंने हाइड्रोजन ले लिया, मैंने ऑक्सीजन ले लिया, O2 ले लिया। बेटा जब मैं इनको मिला देता हूं तो बन जाता है टू एच टू ओ, और बेटा इसी को मैं बोल देता हूं जल। इसको क्या मैं बोल देता हूं, ये मैंने जल बना दिया। जल मैंने कैसे बनाया, जल मैंने हाइड्रोजन से, इसको हाइड्रोजन बोलते हैं, और ऑक्सीजन से बनाया, और ऑक्सीजन से बनाया, ठीक है। तो जब मैंने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिला दिया तो बेटा ये जल बन गया। तो यहां पर जो परिवर्तन हुआ, यहां पर जो परिवर्तन हुआ वो किसका हुआ, वो परिवर्तन रासायनिक प्रकार का हुआ। मतलब इसी परिवर्तन को मैं बोलूंगा कि ये रासायनिक परिवर्तन है। नहीं समझ में आया कोई दिक्कत नहीं, भौतिक समझ में आया, भौतिक क्लास नाइन्थ वाला समझ में आया, कैसे बर्फ को पानी में, कैसे पानी को बर्फ में, कैसे बर्फ को वाष्प, पानी से वाष्प में, ये सब चीजें करते हैं। बट बेटा रासायनिक में ऐसा नहीं होता है। कुछ चीजें मैं आपको बताता हूं, आपको समझ में आएगा। सबके यहाँ सब्जियां सड़ी हैं, सबके यहाँ सब्जियां सड़ती होंगी, खाना सड़ जाता होगा। तो बेटा खाने का सड़ना, सब्जियों का सड़ना, ये सब बेटा एग्जाम्पल हो जाते हैं रासायनिक परिवर्तन के। किसके एग्जाम्पल हो जाते हैं? रासायनिक परिवर्तन के। क्योंकि बेटा रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है ना, रासायनिक परिवर्तन में नए उत्पाद बनते हैं बेटा, इस चीज पर ध्यान देना है आपको। यहां पर जो बनेंगे वो नए उत्पाद बनेंगे। नए उत्पाद का मतलब क्या है सर? नया उत्पाद का बेटा मतलब ये है कि यहां पर तो मैंने हाइड्रोजन लिया था और यहां पर तो मैंने ऑक्सीजन लिया था, लेकिन संयोग से जो बना वो बेटा बना जल, और जल तो मैंने पहले लिया ही नहीं था। मतलब जल जो बना बेटा ये मेरा न्यू प्रोडक्ट है। ये मेरा क्या है? ये मेरा न्यू प्रोडक्ट है। इज इट क्लियर बेटा? यहां तक की चीजें क्लियर हैं क्या? ये मेरा नया प्रोडक्ट है बेटा। तो हमेशा जब भी चीजें बनेगी रासायनिक परिवर्तन में तो नए फॉर्म में बनती, कुछ नया आ जाता है बनके। जैसे सब्जी सड़ गई तो बेटा सब्जी सड़ने के बाद तुम देखते हो कि गैस निकलने लगती है। आ जाओ थोड़ा सा कुछ बातें कर लेते हैं, आ जाओ इसके बारे में डिटेल में ही क्यों ना बात कर लिया जाए तो ज्यादा सही रहेगा। डिटेल में बात करते हैं, आ जाओ थोड़ा समझो चीजों को। आओ देखो बेटा, जब मैं रासायनिक परिवर्तन की बात करता हूं, सबसे पहले मैं लिख ले रहा हूं यहां पर कि रासायनिक परिवर्तन की मुझे बात करनी है। मैं जो बात कर रहा हूं वो मैं बात कर रहा हूं रासायनिक रासायनिक परिवर्तन की। देखो जो मैं बात करने जा रहा हूं वो रासायनिक परिवर्तन की बात करने जा रहा हूं, लिख देता हूं। अब देखो रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है, इस चीज को तुम्हें थोड़ा सा समझना है बेटा। समझना कैसे है, आज मैं बताता हूं कैसे समझना है। हम जब समझते हैं चीजों को तो रासायनिक परिवर्तन में हम यह कहते हैं कि कुछ नया बनता है। जैसे अभी अभी मैंने एग्जाम्पल लिया था किसका, आ जाओ दूसरा एग्जाम्पल से समझा देता हूं। मैंने लिया बेटा कार्बन, फिर मैंने ले लिया बेटा ऑक्सीजन, O2 मैंने ले लिया, तो बन क्या गया बेटा, बन गया CO2। इस चीज को हम बोलते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। क्या बोलते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड। क्या इस तरफ मैंने कहीं कार्बन डाइऑक्साइड लिया था क्या? नहीं लिया था बेटा, मैंने कार्बन लिया था, मैंने ऑक्सीजन लिया था, जो बना वो बना क्या, कार्बन डाइऑक्साइड बना। मतलब यहां पे क्या हुआ, मतलब बेटा यहां पर रासायनिक परिवर्तन हो गया। क्या हो गया? रासायनिक परिवर्तन हो गया। हमेशा रासायनिक परिवर्तन में जो लास्ट में बनेगा बेटा वो न्यू रहेगा, वो नया रहेगा। यही तो खासियत है, भौतिक वाले में ऐसा नहीं था। तुमने पानी को फ्रिज में रखा बेटा, पानी जम गया, लेकिन क्या पानी से कुछ नया बना क्या? नहीं बना बेटा नया, कुछ नया नहीं बना, अभी भी वो पानी ही है, अभी भी तुम उसको इस्तेमाल कर सकते हो पानी के रूप में। लेकिन यहां पर जब मैंने कार्बन लिया, यहां पर जब मैंने ऑक्सीजन लिया, तो बेटा बन गया कार्बन डाइऑक्साइड। ये कुछ नया बन गया, ये कुछ नया बन गया। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? हाँ सर, चीजें समझ में आ रही हैं, ये चीजें सब समझ में आ गई, सब क्लियर है, ओके। कुछ और बातें समझो। जब भी रासायनिक परिवर्तन होगा तो एक तो चलो ठीक है, नया उत्पाद तो बनेगा, नया उत्पाद तो बनेगा बेटा, और क्या हो सकता है बेटा? और हो सकता है कि रंग बदल जाए, रंग में परिवर्तन आ जाए बेटा, हो सकता है कि रंग में परिवर्तन आ जाए, हो सकता है कि हीट निकले, हो सकता है हीट निकले बेटा, हो सकता है कि हीट निकले, ये रंग में परिवर्तन हो सकता है और हीट निकल सकती है, हो सकता है गैस निकलने लगे। सर गैस वैस कहाँ निकलती है बेटा? एक बात बताओ, सब्जी का सड़ना क्या है? सब्जी का सड़ना रासायनिक परिवर्तन है। एक बार जब सब्जी सड़ती है तो अपने आप गैस निकलती है कि नहीं निकलती? बदबू देती है, ठीक है। तो बेटा वो जो गैस निकल रही है वो कहाँ से निकल रही है? वो रासायनिक परिवर्तन के बाद निकल रही है। तो ये मैंने आपका बेसिक बनाया, ये मैंने थोड़ी थोड़ी कुछ बातें आपको बताई। अब मैं आपको नोट से पढ़ाना चाहूंगा, आ जाओ। अब मैं नोट से एक एक पॉइंट को आपको क्लियर करूंगा और चीजों को पढ़ाऊंगा। सबसे पहले नोट्स में बेटा ये लिखा हुआ है, सबसे पहले नोट्स में बेटा क्या लिखा हुआ है, हम इसमें आ जाते हैं कहां पर, हाँ ठीक है, हम नोट्स को स्टार्टिंग करेंगे किसके साथ? नोट्स की स्टार्टिंग करेंगे रासायनिक परिवर्तन के साथ। सर भौतिक परिवर्तन आपने नहीं लिखवाया, बेटा भौतिक परिवर्तन क्लास नाइन्थ का topic है, तुम class 10th पढ़ रहे हो और class 10th में सबसे पहले तुम्हें भौतिक परिवर्तन ही मिलता है। ओके, ठीक है सर। बेटा भौतिक परिवर्तन, सॉरी रासायनिक परिवर्तन मिलता है। रासायनिक परिवर्तन जो है ये हमारे क्लास 10th का बेटा टॉपिक हो जाता है और भौतिक परिवर्तन क्लास 9th में सिखाया जाता है। ठीक है, इसमें होता क्या है, ये ऐसे परिवर्तन होते हैं जिसमें एक या एक से अधिक नए उत्पाद बनते हैं, यानी नए पदार्थ बनते हैं। अभी अभी मैंने आपको सिखा दिया था। साथ ही साथ में यही परिवर्तन क्या है, यही परिवर्तन बेटा जन्म देती हैं किसको, रासायनिक अभिक्रियाओं को। मैंने अभी अभी एक एग्जाम्पल भी बताया था कि रासायनिक परिवर्तन ही क्या है, एक तरीके की रासायनिक अभिक्रियाएं हैं। जैसे तुम्हारे बॉडी के अंदर पाचन हो रहा होगा, ये भी रासायनिक परिवर्तन है। फलों का पकना बेटा ये भी रासायनिक परिवर्तन है। अंगूर का किण्वित होना, बेटा किण्वित होकर हम लोग बियर वगैरह बनाते हैं, तो बेटा ये भी क्या है, रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण हैं। रासायनिक परिवर्तन जब भी होगा तो एक या एक से अधिक नए पदार्थ बनेंगे। It is very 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 important point. Screenshot आप लोग एक बार कर दें, अपनी अपनी नोट्स बनाना स्टार्ट कर दें। कंप्लीट नोट्स आपको फ्री में मिल रही है, पूरा कोर्स आपको फ्री में मिल रहा है, इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। अब देखो तुमने भौतिक परिवर्तन पढ़ लिया था क्लास 9th में, रासायनिक परिवर्तन मैंने तुम्हें सिखा दिया यहां पर। अब मैं तुमको इनके बीच के अंतर को बताऊंगा और इनके बीच में क्या अंतर होता है बेटा, इन अंतर को अच्छी तरीके से सिखाऊंगा। आज आओ भौतिक और रासायनिक परिवर्तन में पहले अंतर की बात करते हैं। पहला अंतर बेटा ये है, पहला अंतर क्या है, जब हम पहले अंतर की बात करते हैं तो इनमें केवल भौतिक गुण बदलते हैं। इनमें केवल क्या बदलते हैं बेटा, भौतिक गुण बदलते हैं, जैसे रंग, गंध आदि में परिवर्तन नहीं होता है, या कहूंगा थोड़ी बहुत मात्रा पर देखने के लिए मिल भी जाता है कभी-कभी। यहां पर लिखा है परिवर्तन होता है, थोड़ा थोड़ा रंग कभी कभार, ये बेटा बहुत ही कम होता है, बहुत ही कम होता है, बहुत ही कम होता है। तो यानी मैं केवल इतना कह सकता हूं, अगर थोड़ी सी लाइन लिखना हो तो मैं इतना कह सकता हूं कि पदार्थ के केवल भौतिक गुणों में परिवर्तन होता है। यानी मैं कह सकता हूं भौतिक गुण का मतलब बेटा यह है कि पदार्थ सॉलिड से, पदार्थ सॉलिड से हो सकता है कि लिक्विड में बदल जाए बेटा, या हो सकता है कि लिक्विड से बेटा किसमें बदल जाए, गैस में बदल जाए, या इस गैस से फिर से लिक्विड में बदल जाए, या इस लिक्विड से फिर से सॉलिड में बदल जाए, और या तो सॉलिड से किस में बदल जाए, गैस में बदल जाए। ये क्लास नाइन्थ में डिटेल में बेटा बता दिया जाता। लेकिन जब क्या हो रहा होगा, जब बेटा रासायनिक परिवर्तन हो रहा होगा, तो रासायनिक परिवर्तन में पूरा का पूरा रासायनिक संगठन बदल जाता है और उसके गुण बदल जाते हैं। कैसे गुण बदल जाते हैं बेटा, इस चीज को समझो कि अगर मैंने कार्बन लिया प्लस मैंने ऑक्सीजन लिया और जो मैंने बना दिया बेटा वो CO2 मैंने बना दिया। पहले कार्बन एक अलग चीज थी, अलग प्रॉपर्टी रखी थी, और ऑक्सीजन एक अलग चीज थी, ऑक्सीजन ने एक अलग प्रॉपर्टी यानी गुण रखा था। लेकिन जब बेटा बनके तैयार हुआ कार्बन डाइऑक्साइड, तो कार्बन डाइऑक्साइड तो इन दोनों से एकदम से अलग है, यानी इसके रासायनिक संगठन बदल गए और इसके रासायनिक गुण भी बदल गए। क्या इतनी बातें समझ में आई? क्या पहला नंबर पॉइंट समझ में आया क्या? आ जाओ स्क्रीनशॉट कर लो, इसका भी स्क्रीनशॉट कर लिया क्या? चलो ठीक है, फिर आगे बढ़ेंगे। अगर स्क्रीनशॉट कर लिया, ये हमारा पहला डिफरेंट था बेटा। ये class 10th में, मैं आपको बता दूं, class 10th में ये पहला क्वेश्चन है जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है कि भौतिक और रासायनिक परिवर्तन में अंतरों को बताइए। क्या बेटा, भौतिक और रासायनिक परिवर्तन में अंतर को बताइए, ये पहली चीज पूछी जाती है। फिर इसके बाद आ जाओ दूसरे पॉइंट में। दूसरा पॉइंट क्या है बेटा, एक मिनट मुझे दे दो, ठीक है ठीक है, रुक जाओ। हाँ, यहाँ पे हम लोग थे, ठीक, यहाँ पे दूसरे पॉइंट में हम लोग थे। दूसरा पॉइंट ओपन हो रहा है बेटा, थोड़ा समय दे दें आप, ओपन हो गया, ठीक है, चलो ठीक है। ये बेटा तो ये दूसरा है, इसको मैं दूसरा कर देता हूँ अभी। ये भाई दूसरा है, ये बेटा दूसरा पॉइंट है, ये दूसरा पॉइंट है, ओके ठीक है। दूसरे पॉइंट में क्या लिखा हुआ है बेटा, दूसरे पॉइंट में ये है कि भौतिक, मैं एक एक चीजें समझाऊंगा, कहीं पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बस मेरा साथ दीजिए आप, ठीक है, चलो ठीक है। भौतिक परिवर्तन जो होगा वो अस्थायी प्रकार का होगा, इसीलिए उत्क्रमणीय होता है, और ये स्थायी प्रकार का बेटा होता है, इसीलिए ये अनुत्क्रमणीय होता है। सर कुछ समझ में नहीं आया, ये अनुत्क्रमणीय, उत्क्रमणीय, अस्थायी, स्थायी क्या बता रहे हैं? आ जाओ बेटा, कोई दिक्कत नहीं यार, सब समझेंगे, हर एक चीज को डिटेल में पढ़ेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आ जाओ, देखो क्या है, जब मैं भौतिक परिवर्तन की बात करता हूं तो भौतिक परिवर्तन क्या है समझो। मैंने सॉलिड लिया, मैंने सॉलिड लिया, इस सॉलिड को मैंने किसमें चेंज कर दिया, इस सॉलिड को बेटा मैंने लिक्विड में चेंज कर दिया। किसमें चेंज कर दिया, लिक्विड में चेंज कर दिया। तो क्या ये बताओ, एक बार तुमने बर्फ बना दिया, आओ इसको लिख देते हैं, यहां पर मान लो ये तुमने आइस लिया है, यहां पर ये आइस यानी बर्फ लिया है, यानी बर्फ लिया है, और यहां पर वाटर बन गया, लिक्विड मतलब वाटर बन गया। एक बात बताओ भैया, अगर तुमने बर्फ जमाई, बर्फ से पानी बन गया, तो क्या अब उस पानी से बर्फ नहीं बनेगा? अरे फिर से फ्रिज में रख दो भैया, फिर से बन जाएगा। मतलब जैसे ही तुमने, जैसे ही तुमने इस फ्रिज से, मतलब आइस को फ्रिज से निकाला, ये चेंज हो गया बेटा, ये चेंज हो गया किसमें, ये चेंज हो गया बेटा वाटर में। और जैसे ही इस वाटर को तुमने किसमें रख दिया, जैसे ही इस वाटर को तुमने फ्रिज में रख दिया बेटा, फ्रिज में रखते ही ये वाटर फिर से किसमें चेंज हो गया, फिर से बेटा ये चेंज हो गया बर्फ में। मतलब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इसकी स्थिरता नहीं है, ये बेटा अस्थाई है, ये अस्थाई है। ये बर्फ है अगर तो ये पक्का पक्का से पक्का फ्रिज में रखा होगा, और अगर ये पानी है तो बाहर निकल गया होगा। इसको तुम गर्म कर दो भाप बन के उड़ जाएगा। मतलब ये अस्थाई है, अस्थाई है। और ये उत्क्रमणीय का मतलब ये है बेटा, उत्क्रमणीय और उन्नत, अनुत्क्रमणीय को समझो। देखो इसका सीधा सा मतलब क्या है, देखो इसका सीधा सा मतलब ये है कि तुम इधर की तरफ भी जा सकते हो, तुम इधर की तरफ भी आ सकते हो, तुम सॉलिड से लिक्विड भी बना सकते हो, तुम लिक्विड से सॉलिड भी बना सकते हो। मतलब तुम दोनों तरफ जाने का एक्सिस रखते हो, तुम इधर जाओ उधर जाओ कोई दिक्कत वाली बात नहीं भाई, तुम अस्थिर हो। मैं कहूंगा तुम पढ़ रहे हो यहाँ पे, तुमने आज मेरे दो लेक्चर देखे, पूरे लेक्चर रिकॉर्डेड फॉर्म में प्लेलिस्ट पर उपलब्ध हैं, तो तुमने दो लेक्चर देखे, फिर इसके बाद तुमने कहा अरे यार मजा नहीं यार दूसरी जगह, अरे बेटा भटक रहे हो तुम, तुम किसको दिखा रहे हो, तुम उत्क्रमणीयता को दिखा रहे हो बेटा, तुम भटक रहे हो, तुम फिक्स नहीं कर रहे हो, तुम अस्थायी हो, मैं यही कहूंगा। तो स्थायी परिवर्तन क्या होता है बेटा? स्थायी परिवर्तन वही है कि जब मैं कार्बन और ऑक्सीजन को मिला देता हूं तो जो बनता है वो बनता है CO2, कार्बन डाइऑक्साइड। और बेटा एक बार अगर ऐसा हो गया कि तुमने कार्बन और ऑक्सीजन को मिलाकर कार्बन डाइऑक्साइड बना दिया बेटा, तो फिर तुम इस कार्बन डाइऑक्साइड से दोबारा ये चीजें नहीं बना सकते हो। मतलब ये रिएक्शन एक बार अगर इधर चली गई तो ये रिएक्शन इस तरफ दोबारा नहीं आती है। तो क्या सर ऐसी कोई भी रासायनिक अभिक्रियाएं नहीं हैं जो एक बार जाएं और दोबारा ना आए? बेटा कुछ ऐसी अभिक्रियाएं हैं जो अनुत्क्रमणीय ना होकर उत्क्रमणीय होती हैं, आगे हम बात भी कर लेंगे। लेकिन मैं मैक्सिमम की बात करता हूं। मैक्सिमम का मतलब सबसे ज्यादा जो देखने के लिए मिलता है वो ये देखने के लिए मिलता है कि रासायनिक परिवर्तन स्थायी प्रकार के होते हैं और ये अनुत्क्रमणीय होते हैं। मतलब जाने का रास्ता तो है लेकिन आने का रास्ता नहीं है। एक बार अगर बंदा चला गया तो आएगा नहीं। तो इन दोनों टर्म्स को बेटा सीख लीजिएगा, एक तो अनुत्क्रमणीय, एक तो उत्क्रमणीय। उत्क्रमणीय का मतलब जाने और आने दोनों का रास्ता है, लेकिन अनुत्क्रमणीय का मतलब यह है कि केवल अगर तुम चले गए तो दोबारा आ नहीं सकते हो। जैसे कार्बन ने ऑक्सीजन के साथ मेल करके कार्बन डाइऑक्साइड बेटा बना लिया, तो अब दोबारा कार्बन डाइऑक्साइड से कार्बन और ऑक्सीजन नहीं मिल सकता है। क्या बातें समझ में आ गई हैं क्या? चलो सर बहुत बढ़िया समझ में आ रही हैं सर, चलो अच्छी बात अगर समझ में आ रही हैं। अगले पॉइंट की बात करते हैं, तीसरे नंबर पॉइंट की बात करते हैं। तीसरे नंबर पॉइंट तो बहुत देर से समझा रहा हूं और क्लियर भी कर देता हूं बेटा। तीसरे नंबर पॉइंट में लिखा है कि इसमें नए उत्पाद बनते हैं, सॉरी इसमें नए उत्पाद नहीं बनते हैं बेटा, और इसमें नए उत्पाद का निर्माण होता है। सर समझाइए इसको एग्जाम्पल के जरिए, जैसे अभी आप समझा रहे थे, आ जाओ समझाता हूं।
तुम्हारे पास बेटा सॉलिड था, मैं कह दिया सॉलिड किस रूप में था, आइस यानी बर्फ के रूप में था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तुमने इस सॉलिड को बेटा चेंज कर लिया किसमें, लिक्विड में चेंज कर लिया। बेटा लिक्विड किस रूप में आ गया, वाटर के रूप में। एक बात बताओ, एक बात बताओ, क्या इन दोनों अवस्थाओं में ऐसा हुआ क्या कि ये, ये जो आइस थे दूसरा कुछ था? अरे भैया आइस के अंदर भी H2O, इसके अंदर भी H2O, दोनों ये बराबर हैं, कुछ नया नहीं बन गया है। अगर तुम एक बात बताओ, इस तरह तो मैं अमीर बन जाता, पानी को फ्रिज में रखूंगा कुछ नया बन जाएगा, बर्फ कुछ, बर्फ मीठा हो जाएगा, बर्फ आइसक्रीम बन जाएगा क्या अपने आप? अरे यार पानी को रखने से आइसक्रीम थोड़ी नहीं बन जाती है बेटा, पानी को रखने से आइसक्रीम बनती है क्या? नहीं बनती। पानी को रखने से बर्फ बनता है, और बर्फ भी क्या है, पानी है एक तरीके का। मतलब यहां पर कुछ नया नहीं बना। बट बेटा अगर यहां की बात करते हैं तो यहां पर क्या होता है, बार बार एग्जांपल समझा रहा हूं कि अगर तुमने हाइड्रोजन ले लिया और अगर तुमने ऑक्सीजन ले लिया बेटा, और दोनों को अगर तुमने मिला दिया तो जो बनेगा वो बनेगा H2O। बेटा इसी को तो बोलते हैं हम लोग वाटर। क्या बोलते हैं बेटा? इसी को हम लोग बोल देते हैं वाटर। और यहां पर जो तुम्हें दिख रहा है बेटा, साफ साफ सर दिख रहा है कि मैंने क्या लिया था बेटा, मैंने ऑक्सीजन लिया था और हाइड्रोजन लिया था। ये क्या बन गया भैया, ये तो मैंने लिया ही नहीं था, पानी तो मेरे पास था ही नहीं, इसमें तो मेरे पास शुरुआत से पानी था, पानी को ही मैंने जमाया था, लेकिन यहां पर पानी जो था ही नहीं, और क्या बन गया बेटा, पानी बन गया। अरे ये तो बहुत अचंभित वाली बात हो गई, ये पानी आया तो आया कहां से भैया, ये पानी आया कहां से बेटा? ये पानी आया न्यू प्रोडक्ट के रूप में, ये नया बन रहा है। और रासायनिक परिवर्तन में बेटा ऐसा ही हो रहा है, रासायनिक परिवर्तन जब भी होगा तो कुछ ना कुछ नया बनेगा। क्या बनेगा बेटा? कुछ ना कुछ नया बनेगा। सर समझ में आ गया बेटा, स्क्रीनशॉट ले लें एक बार, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लें, I hope ले लिया होगा। चलो फिर मैं अब आगे बढ़ना चाहूंगा, अब मैं हार्दिक इच्छा के साथ आगे बढ़ूंगा और पॉइंट नंबर फोर समझाना चाहूंगा मैं, ठीक है। आ जाओ, ये पॉइंट नंबर फोर, ये लास्ट पॉइंट है, आ जाओ इसको समझ लेते हैं पहले, ठीक है। सर यहां तक की चीजें समझ में आ गई, नोट्स आप बहुत अच्छी दे रहे हैं, सब कुछ मजा आ रहा है, बढ़िया समझ में आ रहा है बेटा। कुछ ना आए तो आपको कमेंट करना है, कोई भी दिक्कत हो हम आपको उसका कोई ना कोई सोल्यूशन जरूर देंगे बेटा, कोई ना कोई सोल्यूशन देंगे, ठीक है। हाँ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, चलो ठीक। अब चौथा नंबर गुण है, इनमें पुनः प्रारंभिक पदार्थों को प्राप्त नहीं किया जा सकता, प्राप्त किया जा सकता है, सॉरी वही तो कहूं कैसे प्राप्त किया जा सकता है बेटा, इसमें नहीं किया जा सकता, नहीं कहाँ है, इसमें नहीं किया जा सकता। सर इस पॉइंट को भी समझाइए, मैं समझाता हूं, आ जाओ समझाता हूं, आ जाओ, देखो देखो देखो, आ जाओ।
मैंने क्या बना दिया, मैंने बेटा सॉलिड बना दिया। सॉलिड से मैंने क्या बना दिया, सॉलिड से मैंने लिक्विड बना दिया। एक बात बताओ, क्या इस लिक्विड से दोबारा मैं सॉलिड बना सकता हूं क्या? बिल्कुल बना सकता हूं, बिल्कुल बना सकता हूं बेटा। लेकिन अगर मैंने यहां पर एक बार H2 ले लिया, एक बार ऑक्सीजन ले लिया और मैंने क्या बना दिया, मैंने बना दिया H2O, जो कि क्या है बेटा, वाटर है। तो ये बेटा कुछ नया बन गया। यहाँ पर क्या बन गया, ये कुछ नया बन गया। अब इससे तुम इधर की तरफ जाकर नहीं जो, आ, मतलब दोबारा वापस नहीं जा सकते प्रारंभिक उत्पाद पर। देखो ये तो हमारे उत्पाद हैं, ये मेरा प्रारंभिक है जो शुरुआत में मैंने लिया था। शुरुआत में मैंने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन लिया था बेटा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन लिया था, लेकिन बना क्या था, बना था H2O। अब मैं H2O से दोबारा उस चीज को प्राप्त नहीं कर सकता। इतनी बातें समझ में आ गई, सबको समझ में आ गया। एग्जाम्पल की बात करते हैं, चलो आ जाओ। जैसे बर्फ से, जैसे बर्फ से जल वाष्प का बनना, जैसे बर्फ को तुमने जल बना दिया, जल को तुमने वाष्प बना दिया, बर्फ को तुमने जल बना दिया, जल को तुमने वाष्प बना दिया, फिर वाष्प से जल बना दो और वाष्प से फिर क्या बना दो, बर्फ बना दो। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, होता रहेगा। बट यहां पर एक बार लोहे में जंग बेटा लग गई, तब दोबारा से उस लोहा को कैसे पाओगे? वहां का लोहा तो रस्ट हो गया, जंग लगना मतलब रस्ट होना। अगर एक बार रिएक्शन हो गई, अगर एक बार रिएक्शन हो गई तो रिएक्शन होने के बाद जो बेटा तुमको मिल गया, अब ये बताओ इस ये जो चीजें मिल गई इससे तुम इधर की तरफ कैसे जाओगे? ये पॉसिबल ही नहीं है, ये पॉसिबल ही नहीं है। क्या सारी प्रॉपर्टी समझ में आ गई क्या? एक एक प्रॉपर्टी अच्छी तरीके से मैंने एक्सप्लेन की है। तब भी अगर कोई ऐसा पॉइंट लगे कि सर ये वाला कम समझ में आया तो आप नंबर बता दीजिएगा, ये वाला कम समझ में आया, उसका हम शॉर्ट वीडियो बना के डाल देंगे, अपना देखते रहिएगा आप। ओके ठीक है सर, यहाँ तक कि समझ में आ गई, बहुत प्यार से सर समझ में आया, सारी चीज़ें समझ में आई, मज़ा भी आ रहा है, सारी चीज़ें हैं। चलो ठीक है फिर, अगर अच्छी बात है, सब चीज़ें हैं, अगर आप, आपको मज़ा आ रहा है तो ठीक है। तो यहाँ तक कि सबको समझ में चीज़ें आ गई होंगी और सबको क्लियर भी होंगी। अब मैं जो अगला टॉपिक पढ़ाऊंगा बेटा, वो मैं पढ़ाऊंगा आने वाले अगले वीडियो में। और आने वाले बेटा अगले वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट सा टॉपिक, यानी मैं इस चैप्टर की स्टार्टिंग करने वाला हूं रासायनिक अभिक्रियाओं के साथ। मैं आपको पढ़ाऊंगा बेटा किसके बारे में, मैं अगले टॉपिक में पढ़ाऊंगा रासायनिक, क्या पढ़ाऊंगा बेटा, रासायनिक अभिक्रियाएं। ये रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में मैं पढ़ाऊंगा। अब इन रासायनिक अभिक्रियाओं में मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा, कैसे पढ़ाऊंगा, ये तो आने वाले वीडियो में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यहीं से class 10th के टॉपिक्स भी स्टार्ट हो जाते हैं।
यहीं से हमें चीज़ों को समझना है। आज जो मैंने बताया वो मैं बेसिक बता रहा था, नाइन्थ और टेंथ को कनेक्ट कर रहा था बेटा मैं आपके। आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, पढ़ने में मजा आया होगा, एक्सपेरिमेंट समझ में आया होगा। तो ऐसे ही करके बहुत सारे एक्सपेरिमेंट अभी हम करने वाले हैं, बहुत सारी चीज़ें मैं आपको देने वाला हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट। चैनल से जुड़ जाएं, बताते रहे, फीडबैक देते रहे, चैनल कैसा लग रहा है, वीडियो कैसे लग रहे हैं। Thank you so much for watching. मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you, bye, tata, bye bye.